आज हम लोग बात करते हैं कि why newcomers mostly fail in stock market. तो जो students होते हैं बेसिकली वो स्टॉक मार्केट में जब एंटर करते हैं तो most of the 99 percent student का कहना ये होता है कि मेरा पैसा डूब गया। तो उसका सबसे बड़ा कारण या मोस्ट ऑफ दी अगर हम कारण देखें, रीजंस देखें, तो पहला बात होता है कि आप जब भी स्टॉक मार्केट में इंटर करते हो तो आप इन्वेस्टमेंट करते हो 500 टू 1000 के अप्रॉक्स, मतलब आप मिनिमम अमाउंट उसमें रिटर्न इन्वेस्ट किया। और बेसिकली आप लोग को वैसा नॉलेज नहीं होता, उसको आप सीखने के तौर पे उसमें इन्वेस्ट करते हो। तो अगर 500 टू 1000 में आप है ना limited amount of the quantity of stock आप खरीद पाते हो। अगर हम एवरेज, अगर हम वन रुपीज़ पर स्टॉक का ग्रोथ भी हम देखते हैं तो वन रुपीज़ पर ग्रोथ में भी आपका स्टॉक में आपको उतना प्रॉफिट नहीं होता है जितना कि आपका ब्रोकरेज चार्ज कट जाता है सेलिंग के वक्त में। सेकेंड पॉइंट सेकेंड पॉइंट है कि आप लोग पेशेंस लूज कर जाते हो कि अगर स्टॉक प्राइस का रेट डाउन होने लगता है तो आप सेल कर देते हो। ऐसे आप देखोगे तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ आप इन्वेस्टमेंट ही किए हो और प्लस आप लॉस में ही, थोड़ा ही से लॉस में आप घबरा के उसको सेल कर देते हो तो आपके पास इन्वेस्टमेंट अमाउंट तो आपका डाउन हो गया। थर्ड पॉइंट आपका ये आएगा कि आप उसको रेगुलर बेसिस पे उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करते हो। अगर प्रॉफिट हो रहा है तब तक तो ठीक है, जैसे ही उसमें कुछ लॉस होना स्टार्ट हुआ तो आप उसमें इन्वेस्टमेंट करना छोड़ देते हो। फॉर एग्जांपल अगर आप 500 टू 1000 आपने इन्वेस्ट किया, अगर आप इसी को हर 10 डेज या 15 डेज में ये आदत बना ले कि 50 टू 100 रुपीज़ उसमें और ऐड करते चले जाएंगे, भले ही वो आप बाद में निकाल लो, लेकिन 15 टू 20 डेज के अंदर में एक रोटेशन होना चाहिए मनी का। जैसे कि आप सौ रुपया को अगर हम 15 डेज में ऐड किया, कोई शेयर का रेट टू हंड्रेड रुपीज़ में आप बाई किए थे, अब उस शेयर का रेट वन एट्टी रुपीज़ हो गया है, तो आप अगर उस वन एक नया इन्वेस्टमेंट एक शेयर आप वन एट्टी में भी बाई कर लेते हो तो इन फ्यूचर जब वन एट्टी का अगर वन नाइन्टी फाइव तक भी वो जाता है तो आपका एवरेज कॉस्ट निकाल के वो प्रॉफिट शो करेगा। ओके, फोर्थ पॉइंट कि अगर आपको फिर आप कहोगे कि मैं सिर्फ इन्वेस्ट करूंगा तो क्या मैं रिटर्न, तो ऐसा करो ना कि आप जब इन्वेस्ट करते जा रहे हो तो जब प्रॉफिट होगा तो फिर वापस से उसको विड्रॉ कर लेना। तो ये ये सब हैबिट अगर आप लाते हो तो ये सब हैबिट के कारण आपका स्टॉक मार्केट में लॉस होना बंद हो जाएगा। कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये होता है कि रेगुलर फ्लो होना चाहिए।
जो भी पैसा आप है ना इन्वेस्टमेंट करते हो उसका एक रेगुलर फ्लो बना के रखना चाहिए कि इन्वेस्टमेंट करो, विड्रॉ करो, इन्वेस्ट करो, विड्रॉ करो। या फिर अगर लॉन्ग टर्म खेलना है, सिर्फ लॉन्ग टर्म, तो पैसा इन्वेस्ट करके उसी कंपनी पे छोड़ दो जिस कंपनी पे आप चैन की नींद सो सको कि हाँ दस साल तक इस इस कंपनी में पैसा डूब नहीं सकता। अगर इंट्राडे या वीकली ट्रेडिंग करना है तो आपको रेगुलर फ्लो रखना पड़ेगा इन्वेस्टमेंट का। अगर अभी तक आप Demat account open नहीं किए हो और सोच रहे हो कि कैसे Stock Market Trading करना, तो नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन लिंक में आप जाके लिंक्स के थ्रू आप स्टॉक पे अकाउंट ओपन कर सकते हो। और अकाउंट ओपन होते ही हमारा आपको ट्रेनिंग सेशन जो मेरे द्वारा दिया जाता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। सेकेंड चीज़, आपको ट्रेडिंग के सीखने के लिए मेरे द्वारा टू हंड्रेड रुपीज़ भी ऐड किया जाएगा, जिससे आप ट्रेडिंग सीख सकते हो कि हाँ कैसे ट्रेडिंग किया जाता है, कि कब शेयर बाई करना है, कब शेयर सेल करना है। अगर कोई भी टॉपिक में आपको दिक्कत आ रहा हो या कोई भी चीज़ डिस्कस करना हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप वो क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं।